नमस्कार, आप देख रहे हैं ईच एंड एवरीथिंग, मैं हूं आपके साथ मनस्वी राज। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं egypt के pyramid के बारे में कुछ five important facts. By the way facts तो बहुत सारे हैं इसके बारे में। It's an amazing thing. Egypt का pyramid जिस तरीके से बनाया गया वो बहुत अमेजिंग है, लेकिन आज हम सिर्फ वीडियो है इसमें शॉर्ट ही रख सकते हैं, इसको ज़्यादा नहीं बता सकते, तो इसलिए सिर्फ पांच फैक्ट्स के बारे में जो मुझे अच्छे लगे, पाँच से छः, उनके बारे में मैं आपसे डिस्कस करूँगा। पहला तो जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो जो फेस है, इन सब egypt में जितने pyraminds बन रखे हैं इनका जो फेस है ये नॉर्थ की तरफ है। सबका फेस अप्रॉक्सीमेटली नॉर्थ की तरफ है। उस टाइम पे जब डायरेक्शन पता नहीं कर सकते थे किसी इंस्ट्रूमेंट से, विदाउट मच रिसोर्सेज, डायरेक्शन उन्होंने एग्जैक्टली नॉर्थ फाइंड करके उस पर लगाया। It's a great thing, it's an amazing thing. अच्छा, अगला फैक्ट ये है कि ये जो बेस है pyramid का वो परफेक्टली स्क्वायर है। उस टाइम पे जब एंगल मेजर करने के लिए कुछ नहीं हुआ था, लेंथ मेजर करने के लिए उतनी चीज़ें नहीं थी, फिर भी without much limited resources, very limited resources, उन्होंने इतना कुछ किया। That is an amazing thing कि परफेक्टली बेस स्क्वायर बनाना pyramid का, it's an amazing amazing and amazing thing. अगला जो है इसका स्ट्रक्चर की मैं बात करना चाहूँगा। इन्होंने इसका स्ट्रक्चर ऐसा बनाया है जो कि एक कांस्टेंट टेम्परेचर, इसके अंदर अगर आप जाएंगे तो वो twenty degree Celsius temperature constant रहता है। ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस हमारी बॉडी के लिए भी बिल्कुल परफेक्ट टेम्परेचर है। और अगर हम अर्थ पे भी देखें तो it's a good temperature, twenty degree Celsius, ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म, तो एक मीडियम टाइप का एक कांस्टेंट टेम्परेचर वहाँ पे बना रहता है उस टाइम पे। आज के टाइम पे तो हम देखो एयर कंडीशनर में यूज़ करते हैं, कंडेंसर यूज़ करते हैं और गैसेस यूज़ होती हैं, इतना कुछ करते हुए फिज़िक्स केमिस्ट्री मॉडर्न है हमारे पास, उनका यूज़ करके हमने एयर कंडीशन तैयार किया है और तब जाके वो बिजली का यूज़ करके एयर कंडीशनर एयर को कंडीशन करता है। और यहाँ पर without any these kind of material, electric electronic gadgets का बिना यूज़ किए एक टेम्परेचर कांस्टेंट करने वाला एक ऐसा स्ट्रक्चर तैयार करना इज़ ऑल्सो अपने में ही एक बहुत बड़ी बात है। ओके, जो तीसरा है तो वो आप मैं फर्स्ट पे लेके जा, ओके, ये जो है यहाँ पे ये जो आपको टॉप दिख रहा है, टॉप ऑफ द pyramid, ये तीनों से अगर आप एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करेंगे हवा में रात के टाइम पे तो आपको एक ओरायन कॉन्स्टलेशन होता है, उसके इम्पॉर्टेंट स्टार्स हैं तीन, उससे अलाइन करते हुए दिखेंगे। अ, मैं एक बार डीपली समझाता हूँ क्या मतलब है। कॉन्स्टलेशन ओरायन मतलब अ ग्रुप ऑफ स्टार्स जो कि एक पैटर्न बनाते हैं, उन उस उसको उस तरह के कॉन्स्ल उसको कॉन्स्टलेशन बोलते हैं। उसी तरीके का एक ग्रुप ऑफ स्टार्स है जिसका नाम ओरायन रखा गया है। उस ओरायन के स्टार्स से इनको इंटर रिलेट अलाइन किया गया है। उन स्टार्स को अगर आप सीधा देखेंगे तो आपको बिल्कुल pyramid का ये टॉप पिन जो पॉइंट है, पिन टॉप पॉइंट वो दिखेगा। तो इट्स अ ग्रेट थिंग कि उस टाइम पे आपके पास उतनी कोई चीज़ें भी नहीं थी, फिर भी डिस्टेंस मेजर करना, एंगल मेजर करना, ऑल्टीट्यूड मेजर करना, अलाइनमेंट करना इतना परफेक्टली अपने में ही ग्रेट अमेजिंग बात है। इट्स एक ऐसा चीज़ है जो कि we can not, it's an amazing thing basically, बहुत अमेजिंग थिंग है कि without being any limited resource, having limited resource इतना काम करना, ऐसे स्ट्रक्चर्स बनाना जो कि अभी आपके स्क्रीन के सामने है, जिसमें इतनी डिटेलिंग की गई है। तूतनखामुन किंग, जो तूतनखामुन थे उनकी जो स्ट्रक्चर बनाया गया है, पोर्ट्रेट बोल लो आप, समथिंग लाइक दैट, तो उसमें इतनी डिटेलिंग करना विद लिमिटेड रिसोर्सेज, आज के टाइम पे हम we can easily make it और कर सकते हैं और बना, बनाया जा सकता है, लेकिन आज के टाइम पे इतने रिसोर्सेज हैं, उतने टाइम पे उतने रिसोर्सेज नहीं थे। मैन पावर ज़्यादा है आज के टाइम पे, जितना डेवलप्ड है मैन उतना नहीं है पहले के टाइम पे। तो that is a great thing, age time difference हो के भी ही उन्होंने, टेक्नोलॉजी डिफरेंस हो के भी उन्होंने इतना कुछ किया है। साथ ही साथ जो centre of all land mass, अगर हम जितना भी ज़मीन है, भूमि है, उन सबको अगर एक जगह जोड़ दें, इकट्ठा कर दें, तो उसका जो सेंटर पॉइंट बनेगा उसको वहीं पर एग्जैक्टली egypt के पिरामिड लाई करते हैं, रहते हैं। मतलब it is a completely centre of the earth बोल लो या ऑफ ऑल द लैंड मास बोल लो। तो इट्स अ ग्रेट थिंग कि हर जगह से इक्वल डिस्टेंस मेजर करना कि हाँ भाई उधर से भी इतना होना चाहिए, उधर से भी सेंटर पॉइंट फाइंड करना और उस पर पिरामिड को तैयार करना, amazing thing with limited resources. और आज तक इसीलिए इतना ये अमेजिंग है, इसीलिए अभी ये क्या नाम है, सेवन वंडर्स ऑफ वर्ल्ड में इन, इसको इंक्लूड भी किया जाता है। ओके, तो ये जो आप आपके सामने स्क्रीन पे जो है ये तूतनखामुन है, किंग तूतनखामुन है। बहुत कम एज में इनकी डेथ हो गई थी एंड ये बहुत फेमस वहाँ के वो हैं, किंग थे, अभी तो ना किंग थे, बहुत फेमस किंग थे। और ये pyraminds वगैरह आप जब भी पढ़ते होंगे तो डेफिनेटली तूतनखामुन किंग के बारे में आपको पढ़ने को मिलता ही होगा। सो वीडियो बहुत लॉन्ग ना करते हुए I must have to end the video right now. So goodbye, have a nice day and like this video, subscribe the channel if you want more videos related to science, technology, engineering, mathematics. हाँ, so please comment in any video, I will make it. Okay, goodbye, subscribe the channel.